प्रेगनेंसी में सूखा नारियल खाने के फाइदे नारियल ढेर सारी गुणों से भरा होता है बात चाहे सूखे नारियल, पानी वाले नारियल या फिर पके उए नारियल के ही क्यों ना हो गर्भावस्ता के दोरान बहुत फाइदे मन्द होते हैं गर्भावस्ता के नो महिनों के दोरा नारियल का सुरक्षित रूप से सेवन किया जा सकता है वहीं अगर बात सूखे नारियल की करे तो यह मा और उसके होने वाले शिशू के लिए फाइदे मन्द होता है नारियल में मौझूद आविशिक फेटी एसिड शिशू के उचित विकास और उसकी व्रद्धी में मदद करते हैं नारियल में मौझूद लारिक एसिड इस्तन के दूद के उतपादन को बढ़ाने में मदद करता है और गर्भावस्ता के दोरान जोडों के दर्द को भी रोकता है नारियल में विटामिन E भी होता है जो गर्भ होती महिलाओं के लिए भी फायदे मन दे इसलिए एक Healthy बच्चा पाने के लिए और गर्भावस्था से सम्न दिद बिमारियों को रोकने के लिए आपको गर्भावस्था के दो रान सुखे नारियल का सेवन करना चाहिए आइए जानते है प्रेगनिंसी में सुखा नारियल खाने से क्या-क्या फायदे होते है Morning sickness से दिलाए राहत नारियल गर्भावस्ता के दोरान मतली और उल्टी से राहत देता है या गर्भावस्ता के दोरान एसडिटी और सीने की जलन को भी रोकता है इस दिक्कत से राहत पाने के लिए सुभा एक सूखा या ताजा नारियल खा सकती है आप नारियल का दूद या नारियल पानी भी पी सकती है स्टेच मार्क से मुक्ती पेट पर खुजली हो रही हो या फिर स्टेच मार्क पड़ गए हो तो नारियल के तेल को जरूर लगाए नारियल तेल आपकी तवचा को मॉस्चुराइज करेगा और पेट की खुजली को रोपता है ब्रेस्ट मिल्क को देता है बढ़ावा गर्भावस्ता के दोरान यदि नियमी तूप से नारियल खाया जाए तो आपके बच्चे के लिए समरद और पोस्टिक दूद की आपूर्ती होगी नारियल में लारिक एसिड होता है जो गर्भावस्ता और इसतन पान के दोरान इसतन के दूद का निरमान करने में मदद करता है ब्लड सर्कूलेशन बढ़ाये गर्भावस्ता के दोरान रक्त की मात्रा 50% बढ़ जाती है जो पेरों की सूजन का कारण बनती है यदि ब्लड सर्कुलेशन खराब है तो इससे पेर में दर्द और सूजन हो सकता है नारियल खाने से आपके ब्लड सर्कुलेशन में व्रद्धी हो सकती है सॉफ्ट इस्किन बनाने में मददगार प्रेगनेंसी में सूखा नारियल खाने से महिलाओ की इस्किन सॉफ्ट बन सकती है सूखे नारियल में लारिक एसिड के उच्च मात्रा पाई जाती है ये एसिड नारियल के तेल में भी पाई जाती है ये इस्किन को सॉफ्ट बनाने क साथी प्रेगनेंसी के दोरान पेट और कमर की त्वचा पर पढ़ने वाले स्ट्रेच मांक के निसान को भी हलका करने में मदद कर सकता है दूद के उत्पादन को बढ़ाए नारियल में मौझूद फेटी एसिड शिशु के उचित विकास और उसकी व्रदी में मदद करते हैं नारियल में मौझूद लारिक एसिड ब्रेस्ट मिलक के उत्पादन को बढ़ाने में भी मदद कर सकते हैं इसमें विटामीन E की भी मातरा पाई जाती है मतली उल्टी से रहत दिलाए गर्भावस्था के दोरान होने वाली कुछ सामाने समस्याए जैसे मतली आना उल्टी आना SDT और सीने की जलन जिसी समस्याओं से भी रहत पाने के लिए गर्भयोती महिलाए सूखे नारियल का सेवन कर सकती है इस तरह की परिशानियों को दूर करने के लिए आप सूखे नारियल के साथ साथ ताजा नारियल या नारियल का दूद या नारियल का पानी भी पी सकती है धन्यवाद